है हिस्टोरी, प्रारंभिक नगरों की कहानी, हड़प्पा सभ्यता का पुरातत्व है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है जो 2022 में आने वाला है। बहुत सारा इसमें से क्वेश्चन लगेगा, आप ध्यान से याद कर लीजिएगा, लिखने की ज़रूरत भी नहीं है, याद ऐसे भी हो जाएगा। आपका नंबर वन है, हड़प्पा सभ्यता की मुहरें किस चीज़ की बनी है? तो सेलखरी। हड़प्पा सभ्यता की मुहरें किस चीज़ की बनी है, यानी मोहर किस चीज़ की बनी है? सेलखरी। सेलखरी। बनावली बनावली किस राज्य में स्थित है? बनावली किस राज्य में स्थित है? बनावली किस राज्य में स्थित है? तो हरियाणा। बनावली किस राज्य में स्थित है? हरियाणा। लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? इसका आंसर होगा सी, भोगवा। भोगवा। लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? भोगवा। लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? भोगवा। सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? सिंधु घाटी सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? चांदी। सिंधु घाटी सिंधु घाटी के निवासियों को किस धातु का ज्ञान नहीं था? चांदी। चांदी। हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? कांस्य युग। हड़प्पा सभ्यता किस युग की सभ्यता है? कांस्य युग। कांस्य युग। कांस्य युग। हड़प्पा संस्कृति आधारित थी। हड़प्पा संस्कृति पर आधारित थी। हड़प्पा संस्कृति पर आधारित थी। आपका आंसर होगा व्यापार पर। व्यापार पर। हड़प्पा संस्कृति पर आधारित थी, तो इसका आंसर होगा व्यापार पर। हड़प्पा सभ्यता के लोग उपासना करते थे। हड़प्पा सभ्यता के लोग उपासना करते थे। हड़प्पा सभ्यता के लोग उपासना करते थे। तो इसका आंसर होगा आपका सी, मा, मातृ देवी की। मातृ देवी की। हड़प्पा सभ्यता के लोग उपासना करते थे मातृ देवी की।
हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप क्या है? हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप क्या है? शहरी सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता का स्वरूप क्या है? शहरी सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन है? हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन है? हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन है? आपका आंसर होगा मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो। हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा नगर कौन है? मोहनजोदड़ो। हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम खोज की थी। हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम खोज की थी दयाराम सहनी ने। दयाराम सहनी। हड़प्पा सभ्यता की सर्वप्रथम खोज की थी दयाराम सहनी। इसका आंसर होगा बी। हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? रावी। रावी। हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? तो रावी। हड़प्पा किस नदी के किनारे स्थित है? रावी। हड़प्पा सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता थी। हड़प्पा सभ्यता की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता थी नगर योजना एवं वास्तुकला। नगर योजना व वास्तुकला। इसका आंसर होगा ए। हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन था। हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन था नगर पालिका। हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन था नगर पालिका। हड़प्पा सभ्यता का प्रशासन था नगर पालिका। हड़प्पा सभ्यता के पतन के क्या कारण थे? हड़प्पा सभ्यता के पतन के क्या कारण थे? आपका आंसर होगा डी, यानी विदेशी आक्रमण, प्राकृतिक कारण और मानवीय कारण, तीनों होगा इसमें से डी। हड़प्पा सभ्यता के स्थल से स्त्री के गर्भ से पैदा निकलता दिखता है। आपका आंसर होगा सी, हड़प्पा। सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों में सर्वप्रथम किस स्थल का उत्खनन हुआ था? सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों के स्थलों में सर्वप्रथम किस स्थल का उत्खनन हुआ था? इसका आंसर होगा हड़प्पा। ए ए। सिंधु सभ्यता में गोदीबारी सिंधु सभ्यता में गोदीबारा का प्रमाण कहाँ से मिला है? सिंधु सभ्यता में गोदीबारा का प्रमाण कहाँ से मिला है? आपका आंसर होगा लोथल। सिंधु सभ्यता में गुद्दीबारा का प्रमाण कहाँ से मिला है? लोथल। लोथल। किस सिंधु स्थल से सूती कपड़े के साक्ष्य मिले हैं। किस सिंधु स्थल से सूती कपड़े के साक्ष्य मिले हैं? किस सिंधु स्थल से सूती कपड़े के साक्ष्य मिले हैं? आपका आंसर होगा मोहनजोदड़ो। आपका आंसर होगा मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया था, मोहनजोदड़ो का उत्खनन किया था R D Banerjee. R D Banerjee, R D Banerjee. Mohenjodaro का उत्खनन किया था आर डी बनर्जी। मोहनजोदड़ो जोदड़ो किस नदी के किनारे बसा हुआ था? मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे बसा हुआ था? तो सिंधु नदी। मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे बसा हुआ था? सिंधु नदी। मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? सिंधी। सिंधी बी आंसर होगा इसका। मोहनजोदड़ो किस भाषा का शब्द है? सिंधी। लोथल कहाँ स्थित है? लोथल कहाँ स्थित है? गुजरात में। लोथल कहाँ स्थित है? गुजरात। प्राचीन इतिहास का निर्माण किया गया। प्राचीन इतिहास का निर्माण किया गया। प्राचीन इतिहास का निर्माण किया गया उपयुक्त सभी के आधार पर, यानी आपका तीनों होगा। साहित्यिक स्रोतों के आधार पर, विदेशी यात्रियों के विवरण के आधार पर, पुरातात्विक अवशेषों के आधार पर, उपयुक्त सभी, यानी डी। कालीबंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? कालीबंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? इसका आंसर होगा सी, राजस्थान। कालीबंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? राजस्थान। गंदे पानी की निकासी की समुचित व्यवस्था सर्वप्रथम किस सभ्यता में देखने को मिलती है? इसका आंसर होगा सिंधु घाटी सभ्यता। कालीबंगा किस नदी के किनारे स्थित है? कालीबंगा किस नदी के किनारे स्थित था? कालीबंगा किस नदी के किनारे स्थित था? इसका आंसर होगा सरस्वती। सरस्वती। कालीबंगा किस नदी के किनारे स्थित था? सरस्वती। सिंधु सभ्यता का बंदरगाह नगर कौन था? बंदरगाह नगर कौन था? सिंधु सभ्यता का बंदरगाह नगर कौन था? इसका आंसर होगा Lothal. D D D. Sindhu सभ्यता में नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिली है? सिंधु सभ्यता में नर्तकी की मूर्ति कहाँ से मिली है? मोहनजोदड़ो। मोहनजोदड़ो से। सिंधु सभ्यता का किस देश के साथ व्यापारिक संबंध नहीं था?
चीन से। सिंधु सभ्यता का किस देश के साथ व्यापारिक संबंध नहीं नहीं था? चीन। सिंधुवासियों के प्रमुख देवता कौन थे? सिंधुवासियों के प्रमुख देवता कौन थे? आपका पशुपति महादेव। पशुपति महादेव। सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान मृतकों का टीला के रूप में जाना जाता है? सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थान मृतकों का टीला के रूप में जाना जाता है? इसका आंसर होगा मोहनजोदड़ो। इसका आंसर होगा मोहनजोदड़ो। सिंधु घाटी सभ्यता का कौन सा स्थल सिंध बाग का कहा जाता है? इसका आंसर होगा मोहनजोदड़ो। सिंधु सभ्यता में समाज का स्वरूप था। इसका आंसर होगा मातृ स्थामक। सिंधु घाटी सभ्यता सभ्यता किसके समकालीन नहीं मानी जाती है? सिंधु घाटी सभ्यता किसके समकालीन नहीं मानी जाती है? इसका आंसर होगा ए, चीन की सभ्यता। चीन की सभ्यता। सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल किस का सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल किस आकार का था? सिंधु सभ्यता का क्षेत्रफल किस आकार का था? तो त्रिभुजाकार त्रिभुजाकार। इसका आंसर होगा त्रिभुजाकार। किस सिंधु स्थल में महिला और पुरुष को एक साथ दफनाया गया? इसका आंसर होगा सी, रोपर। सिंधु घाटी सभ्यता में विशाल स्नानागार के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए? इसका आंसर होगा मोहनजोदड़ो। इसका आंसर होगा मोहनजोदड़ो। सिंधु घाटी सभ्यता की जुड़वा राजधानी थी जुड़वा राजधानी थी हड़प्पा मोहनजोदड़ो। राखल दास बनर्जी को मोहनजोदड़ो के अवशेष किस वर्ष मिले? उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में। हल से जुते खेत के सांचे कहाँ से मिले हैं? हल से जुते खेत के सांचे कहाँ से मिले हैं? इसका आंसर होगा कालीबंगा। इसका आंसर होगा कालीबंगा। पशुपति महादेव की मुहर में पशुपति महादेव की मुहर में निम्न में से कौन सा जानवर नहीं पाया गया? पाया गया। इसका आंसर होगा सी, शेर। पशुपति महादेव की मुहर में निम्न में से कौन सा जानवर नहीं पाया गया है? शेर। किस स्थान से शतरंज की तरह के खेल के प्रमाण प्राप्त हुए? इसका आंसर होगा लोथल। राय बहादुर दयाराम सोनी ने कहाँ उत्खनन करवाया था? राय बहादुर दया राम सोनी ने कहाँ उत्खनन करवाया था? इसका आंसर होगा हड़प्पा। मोहनजोदड़ो की खोज उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में किसने की? मोहनजोदड़ो की खोज उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में किसने की? इसका आंसर होगा बी, राखलदास बनर्जी ने। और मोहनजोदड़ो की खोज कब की गई? उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में। दोनों आपका हो जा रहा है।